सरदिया आते ही हम सभी मार्केट से चवन प्राश खरीद कर लाके खाते हैं और हमें लगता है कि वो बहुत ही हेल्दी होगा लेकिन उनमें जादातर होता है चीनी और प्रेजरवेटिव्स तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा चवन प्राश की रेसिपी जिसको बनाना बहुत असान है और मैंने इसमें बहुत ही बेसिक इंग्रीडियंस का इस्तमाल किया है और अगर आप इस चवन प्राश का एक चमश डेली खा लेंगे तो आपका इम्म्यूनिटी तो स्ट्रॉंग होगा ही और साथ ही साथ आप बिमारियों से भी बहुत ही दूर रहेंगे हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू क्रेजी फो हैल्थ मैं हूं मेगा तो चली देखते इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है तो सबसे पहले हम लेंगे यहां पर आमला जिसको इंडिन गूस बेल कहा जाता है आमला विटमिन C में रिच होता है जिसे कि आपका जो इम्म्यूनिटी सिस्टम है वो बहुत ही स्ट्रॉंग बन जाता है अब इस आमले को हमें बॉइल करना है जिसे कि उसके बीज अलग हो जाए तो आप यहां पर चाहे तो स्टीम भी कर सकते हैं आमले को लेकिन बॉइल करने से यह प्रोसेस थोड़ा जल्दी हो जाता है तो लगबग इसको तीन से चार सीटी तक हमें मेडियम फ्लेम में बॉइल करना है और यह देखे बॉइल हो चुका है हमारा आमला और यह जो सीट्स है वो किते असानी से अब निकल जाएगा तो हम सारे सीट्स को फ्रूट से अलग कर लेंगे तो जब आमला हलका गरम हो तभी आपको यह प्रॉसेस करना है वरना आपको सीट्स निकालने में मुश्किल हो सकती है तो यह देखे मैंने सारे आमले को अलग कर लिया है सीट्स से अब इन आमलों को हम एक मिक्सर ग्रैंडर जार में डाल देंगे और इसमें हम एड़ करेंगे 12-15 तुलसी के पत्ते और इसका अब हम एक महीन सा पेस्ट बना लेंगे चाहे तो आप इसमें हलका सा पानी डाल सकते हैं अगर यह नहीं पेस्ट हो रहा हो तो और यह देखे एक बहुती स्मूद सा इसका पेस्ट हमने रेडी कर लिया है अब हम लेंगे यहाँ पे मसाले तो मैंने यहाँ पे लिया है काली मिर्च इसके साथ हम एड़ करेंगे लॉंग अब इसमें डालेंगे हरी, इलाइची अब इसमें जाएगा दालचीनी इसके साथ इसमें जाएगा जीरा सौफ यह मैंने लिए है तेज पत्ते जिसको मैं तोड़ कर डाल रही हूँ इसमें जाएगा जिंजर का पाउडर, अगर आपके पास जिंजर का पाउडर ना हो तो आप जिंजर भी ले सकते है एक फाइन पाउडर में तयार कर लेंगे तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं आप चाहे तो इनको छान भी सकते हैं या फिर आप इनको ऐसे ही यूज कर सकते हैं अगर आपके पास इन में से कोई भी इंग्रीडिन ना हो तो आप उसको स्किप क कर सकते हैं मसालों को हम साइड में निकाल लेंगे और अब उसी मिक्सर में हम लेंगे डेट्स यानि खजूर खजूर की मैंने बीज निकाल लिये हैं और ये सौफ्ट वाले खजूर है जिसको पीसने में बहुत ही असानी होती है तो खजूर का भी अब हम एक फाइन बहुत ही असानी से बन जाएगा अगर आपके खजूर हार्ड वाले है तो आप उसको पहले गरम पानी में सोक कर लीजे उसके बाद आप उसका पेस्ट बना लीजे अब हमें कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ देसी घी तो इस चवन प्राश को आजन देसी घी में बनाएंगे जिससे कि इसका इम्म्यूनिटी प्रापिटी बहुत ही भड़ जाएगा घी जब गरम हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे हमारा बनाया हुआ आमला का पेस्ट और इस पेस्ट को अब हम अच्छे से स्टर कर लेंगे तो लगबक तीन से चार पेस्ट है वो सारे घी को अबजॉब कर लेगा और यह देखे जिता भी घी है वो अबजॉब हो चुका है और अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे हमारा तयार किया हुआ खजूर का पेस्ट तो यह सारे ही चीजे बहुत ही जादा हेल्दी है स्पेशली सर्दियों के लिए बहुत ही फाइदमन्द होती है खजूर के साथ हम आमला को अच्छे से कुक कर लेंगे और इसको आप इस समय में ढख सकते हैं और लो फ्लेम पे हमने इसे दो से तीन मिनित तक पकाना है तो इसको हम तब तक कुक करेंगे जब तक कि यह जो है जो घी हमने डाला था व लॉक्स भी डाल सकते हैं तो इस चवन प्राश में मैंने रिफाइन शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है यह पूरा का पूरा हम बनाएंगे गुड के साथ और गुड के साथ इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत ही अच्छा आता है और गुड सर्दियों में ब मिक्सचर इस तरीके से एक पेस्ट की तरह नहीं लगने लग जाता तब तक आपको इसको कुप करना है अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे जो मसाले हमने ग्राइंड किये थे उनको और उनको भी अच्छे से इस मिक्सचर में मिला देंगे मसालों को लगबग एक मिनिट कुप करना है जिसे कि वो अच्छे से कंबाइन हो जाए और अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे शेहद तो शेहद डालना बहुत ही अच्छा होता है इस चवन प्राश में इससे इसका टेस्ट और जो हेल्थ प्रॉपरटीज है वो भी इंक्रीज हो जाते हैं शेहद डाल है वो डिस्ट्रॉइ हो सकती है तो यह देखिए जो चवन प्राश हमारा है वो बिलकुल तयार है आप टेक्स्चर एक बार देख लीजए यह बिलकुल इस तरीके से होनी चाहिए बिलकुल डॉपिंग कंसिस्टेंसी या फिर एक केक की बैटर के तरह होनी चाहिए अभी अ प्रेचर में चार से पांच महीने तक बिलकुल खराब नहीं होता आप इस चवन प्राश को डेली एक चमच गरम दूद के साथ ले और आपका जो बॉड़ी में जितना भी बिमारी है वो सब चला जाएगा आपको सर्दी खासी कुछ भी नहीं होगी आपका इम्यूनिटी स सिस्टम स्टॉंग हो जाएगा तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए अपने फ्रेंज इन फैमिली के साथ शेर कीजिए और हमें जरूर बताएए कि आपको इस वीडियो कैसा लगा मिलती हो एक और नई रेसिपी के साथ त झाल